Hello friends, welcome back to my channel Shyna Goyal. So friends, सबसे पहले मैं आप सभी को इस नए साल की बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगी। और आज के सेशन में मैं आपके साथ एक बहुत इंटरेस्टिंग और इम्पॉर्टेंट चीज़ डिस्कस करने वाली हूँ, और वो ये है कि आप CTET का जो पेपर है हूबहू कैसे अपने फ़ोन पर ही उसका एक मॉक टेस्ट जो है वो कर सकते हैं। आपको कोई भी लैपटॉप या फिर कंप्यूटर की ज़रूरत नहीं है, वो मैं लाइव आपको यहाँ पर करके दिखाने वाली हूँ। सो फ्रेंड्स, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा क्योंकि इसमें बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ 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 में डिस्कस करूंगी, जो बिल्कुल आपको पेपर में एज it is देखने को मिलेगी चीज़ें, वो हम देखेंगे ताकि आपको वहां पर जाकर कोई कन्फ्यूजन ना रहे। सो इसे कंप्लीट देखें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। सो देखिए, आपको करना क्या है, गूगल ओपन करना है अपने फ़ोन पर और यहाँ पर आपको टाइप करना है C T E T dot N I C dot in. ये टाइप करने के बाद जब आप एंटर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से आपको स्टार्ट, ये आपने ओपन कर लिया पेज। इसके बाद जो आपका मेन स्टेप है, तो आपने किसी भी लिंक पर, इस लिंक पर आपने अभी क्लिक नहीं करना, आपको इसको चेंज करना है डेस्कटॉप मोड में। तो ये जो थ्री डॉट्स आपको यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, ये थ्री डॉट्स होते हैं ना आपके फ़ोन में, बिल्कुल टॉप राइट कॉर्नर पे, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो इसको आप स्क्रॉल करेंगे, नीचे नीचे आएंगे तो देखिए यहाँ पर डेस्कटॉप साइट लिखी हुई है। ये डेस्कटॉप साइट को आपको यहाँ पर इनेबल करना है, यानी कि हमें इसे टिक करना है। ठीक है, तो देखिए मैं इसको इनेबल कर देती हूँ। तो ये आपके सामने बिल्कुल जैसे कंप्यूटर पर आपका इंटरफेस ओपन होता है उस तरह से ओपन हो जाएगा। फिर हम खोलेंगे फाइनली हमारी जो बिल्कुल फर्स्ट साइट है, सेंट्रल टीचिंग एलिजिबिलिटी टेस्ट। ठीक है, ये वाली आप वेबसाइट ओपन कर लेंगे बाय क्लिकिंग ऑन this. तो इस तरह से आपके सामने ये सारा इंटरफेस आपका खुल जाएगा। और देखिए जो लिंक टू के आपके प्री एडमिट कार्ड्स हैं वो भी आ चुके हैं, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट देखिए अब हम मॉक टेस्ट की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपको बिल्कुल नीचे जाकर आप देखेंगे यहाँ पर आपका ये यूज़फुल लिंक, मॉक टेस्ट, ये सारा कुछ आपको नज़र आता है। लेकिन हमें यहाँ पर नहीं जाना, हमारा जो काम है वो यहाँ पर आता है कैंडिडेट एक्टिविटी के अंदर। यहाँ पर आपको मॉक टेस्ट नज़र आ रहा है। ठीक है, मॉक टेस्ट लास्ट ऑप्शन है, इस पर हम करेंगे क्लिक। इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये एक पेज बोलेगा कि एक्सटर्नल वेबसाइट है, तो आपको इसको अलाउ करना है, ओके करना है। इस तरह से आपके सामने ये ऐसे ही आपको पेपर में भी देखने को मिलेगा। जिस भी कंप्यूटर पर आप बैठेंगे, जहां पर भी आपका देखिए CBT mode में है, तो ये इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपने क्लिक करना है, click here to get login credentials. तो आपको लॉगिन करना है, यहाँ पर क्लिक करेंगे, आपके सामने ये चीज़ ओपन हो जाएगी। आपको रोल नंबर, ठीक है, जो वहाँ पर आएगा वही चीज़ आपको नोट करनी है। आपके पास आपका एडमिट कार्ड है उसे रखिए, जब यूज़ होगी वो यूज़ किया जाएगा। लेकिन यहाँ पर आपको जो स्क्रीन पर डिस्प्ले होगा ये आपका रोल नंबर है, आपका पासवर्ड है, आपका पिन है। ठीक है, तो इसको आप चाहे तो आप पेन लेकर जाएंगे उसको नोट भी कर सकते हैं।
क्योंकि नेक्स्ट जब हम स्टार्ट एग्जाम पर क्लिक करेंगे तो ये तीनों की तीनों चीज़ें आपको वहाँ पर फिल करनी है। तो रोल नंबर हमारा यहाँ पर है वन नाइन फोर एट, ठीक है, और पासवर्ड वन टू थ्री फोर और पिन है वन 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 वन, ठीक है। वन नाइन फोर एट हमारा रोल नंबर है। हम स्टार्ट एग्जाम पर क्लिक करते हैं। सो यहाँ पर हमने फिल करना है वन नाइन फोर एट, ठीक है, ये हमारा है रोल नंबर। पासवर्ड था हमारा वन टू थ्री फोर, ठीक है, और पिन है हमारा one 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 one, four times one, और यहाँ पर आप करेंगे लॉगिन। लॉगिन करेंगे तो आपके सामने इस तरह का ये इंटरफेस आ जाएगा, जिस तरह का आपको वहाँ पर नज़र आने वाला है, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि हो सकता है यहाँ पर आपका फिर से जो है डेस्कटॉप मोड ख़त्म हो गया हो, क्योंकि आप एक न्यू पेज पर जा रहे हो, तो यहाँ पर आपको फिर से वो थ्री डॉट्स पर जाना है। यहाँ पर हमें ये थ्री डॉट्स नज़र आ रहे हैं, फिर से हम इस पर जाएंगे। चेक करो कि यहाँ पर आपका डेस्कटॉप मोड, देखिए डेस्कटॉप साइट हमारी ऑफ हो गई है, तो हमें इसको ऑन करना है, इनेबल करना है। तो यहाँ पर हमारा ये खुल चुका है। इस साइड पर हमें लेफ्ट साइड पर देखिए हमें मिलता है हमारा जो फर्स्ट नेम है, ठीक है, यहाँ पर आपकी फ़ोटो लगी होगी, आपका नेम होगा और आपका एडमिट कार्ड जो भी आपका रोल नंबर है। फिर यहाँ पर आपका टीचर्स प्रोजेक्ट, ये पेपर नेम आएगा, स्टार्ट डेट, ठीक है, स्टार्ट टाइम आपका आ जाएगा और लैंग्वेज आपकी ये है। और आपका पेपर स्टार्ट कहाँ से होगा, आपने इस ऑप्शन पे क्लिक करना है रिज्यूम एग्जाम, ठीक है, यहाँ से आपका जो पेपर है वो स्टार्ट होगा। तो रिज्यूम एग्जाम पर हम क्लिक कर देते हैं। देखिए बिल्कुल सेम तरह का इंटरफेस आपको सब ऐसे ही देखने को वहाँ पर मिलने वाला है पेपर में, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका पार्ट वन है, ठीक है, पार्ट वन, पार्ट टू, जो भी आपके पार्ट्स हैं सारे इस तरह से आप इसको स्क्रॉल करेंगे ना लेफ्ट साइड की तरफ तो सारे के सारे पार्ट्स आपको एज it is नजर आएंगे। बिल्कुल ईजी इंटरफेस कर दिया। यहाँ पर चेंजेस क्या हुई हैं देखिए, पहले अगर मैं आपको क्वेश्चन पैलेट की तरफ जाऊँ तो यहाँ पर चेंजेस इन्होंने क्या की हैं। एक तो है आंसर्ड, अगर आपने ग्रीन आंसर्ड पर टिक किया it means आप उस चीज़ की ऑप्शन के लिए कंफर्म है, ठीक है। रेड आइकन आपका जहाँ पे आएगा it means वो क्वेश्चन आपने अनआंसर किया है, यानी कि वो छोड़ दिया है। तो ये जो कलर्स है ना ये आपको बाद में बिल्कुल एंड जो के जो कुछ टाइम अगर आपके पास बचता है तो हम देख सकते हैं कहीं हमसे कोई क्वेश्चन छूट तो नहीं गया। और फ्लैग का मीनिंग क्या है, जो पहले रिव्यू की ऑप्शन थी ना कि आप कोई क्वेश्चन को रिव्यू करना चाहते हैं, वो फ्लैग की ऑप्शन इन्होंने दे दी है। अगर आप किसी चीज़ को फ्लैग टिक करते हैं, ठीक है, तो एंड में आप देख सकते हैं कि ये क्वेश्चन आपने रिव्यू करना है। लेकिन एक चीज़ और मैं बता दूं, कई बच्चों को ये डाउट है कि अगर हमने फ्लैग कर दिया तो हमारा आंसर सबमिट होगा या नहीं होगा। देखिए बच्चे, अगर आपने किसी ऑप्शन को फ्लैग टिक कर दिया ना तो ये उसको अपनी ऑप्शन मान लेगा कि आपने वही आंसर फिल किया है। ये सिर्फ आपकी जानकारी के लिए कि आप उसमें चेंजेस करना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं, ठीक है। अगर कोई क्वेश्चन आपका not visited है, देखिए ये येलो कलर में आपको शो हो रहा है, तो जैसे कि आप ऊपर भी देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर ये जो येलो कलर में है ये नॉट आंसर्ड हैं, ठीक है, नॉट विजिटेड हैं सॉरी, और जो रेड आइकन में है ये नॉट आंसर्ड। इस तरह से आपको ये सारे आपके कलर से ये चीज़ आपको पता लग जाएगी। तो देखिए जैसे मान लीजिए ये फर्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, what minimum number of working days have been prescribed in class eighth, ठीक है। तो इस टाइप का क्वेश्चन है, तो आप इसको चाहे तो इसको स्क्रॉल करेंगे ना तो नीचे के नीचे आपको सारी ऑप्शन दिखेंगी। और इसमें देखिए मेन चेंजेस क्या देखने को मिली हैं, वो चेंजेस हैं यहाँ पर आपकी ऑप्शन नंबर पहले आपको आती थी वन टू थ्री या फोर, जो आपको सही लगती थी वो आप टिक करते थे, लेकिन अब आपको जो ऑप्शंस है ना वो जम्बल्ड होकर आ रही हैं, कहीं पे फोर लिखा है, कहीं पे थ्री है, वन है, टू है, तो कंफ्यूज नहीं होना। ये चीज़ आपकी ना एक्टिव मेमोरी को चेक करता है कि आप कहीं फोर्थ ऑप्शन टिक करना चाहते हो तो फोर्थ पे सर्कल नहीं करना आपको, फोर नंबर देखो कहाँ पर लिखा है, यहाँ पर, तो ये आपकी फोर्थ ऑप्शन है, ठीक है। अगर आपकी ऑप्शन वन सही है तो आपने नंबर देखना है कि कहाँ पे वन लिखा है, उसको टिक करें आप, ये नहीं कि काउंट करने लग जाओ ऊपर से वन टू थ्री फोर, ऐसे नहीं करना। जहाँ पे आपका नंबर है पहली बात तो वहीं पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर मुझे लगता है कि इसकी ऑप्शन थ्री है, ठीक है, तो थ्री कर दिया आपने, या तो आप नेक्स्ट की तरफ मूव कर सकते हैं, या फिर ठीक है क्या कर सकते हैं कि मैंने इसको दोबारा से देखना है, मैंने इसको फ्लैग कर दिया, फ्लैग करके हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर इस तरह से जा सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अब देखिए, पिछले पेपर में जो पहले का CBT mode था वहां पर आपको लेफ्ट साइड पे क्वेश्चन नजर आता था और राइट साइड पे उसकी ऑप्शंस होती थी। तो अब ये इंटरफेस इजी हो गया, आपको ऑप्शंस जो है नीचे ही नजर आएंगी, कोई आपको दो दो पेजेस पर रन नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर हम पार्ट टू की तरफ बढ़ें, पार्ट टू है हमारा जैसे मैथमेटिक्स है, ठीक है, या फिर पार्ट थ्री हमारा जो इंग्लिश है। देखिए पैसेज का जो पार्ट है इसमें आपने जैसे मैंने आपको बताया है कि पैसेज को किस तरह से अटेम्प्ट करना है, आपको पैसेज सारा रीड करना ही नहीं है, फटाफट से आप स्क्रॉल कीजिए और बढ़िए क्वेश्चंस की तरफ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन हमारा यहाँ पर आ जाता है, most often our misfortunes are the result of our own. अब देखिए मिसफॉर्च्यून्स यहाँ पर क्या हो गया, हमारा कीवर्ड हो गया, टैग वर्ड हो गया, तो हमारी ऑप्शंस पर एक जल्दी से हम इसकी नज़र दौड़ाएंगे कि कौन सी ऑप्शन सही है और फटाफट से पैराग्राफ में ढूंढेंगे कि जो मिसफॉर्चून है ये हमें वर्ड कहाँ पर नज़र आ रहा है, ठीक है। अब देखिए पहले वाला टाइम तो नहीं है कि आप उसको अंडरलाइन कर लेंगे जो आपके पॉइंट्स हैं, यहाँ पर आपको CBT mode में है तो थोड़ा सा स्क्रीन टाइम में स्क्रीन पर कंसंट्रेट करना का जो एक्सपीरियंस है वो होना चाहिए, ठीक है। तो डेफिनेटली आपको ये मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करना चाहिए ताकि आपको जो इंटरफेस है इसका पता लग सके। तो यहाँ पर देखिए ये चीज़ें आप जब सारी सेक्शंस में विजिट कर जाएंगे तो यहाँ पर आपका रिमेनिंग टाइम आ जाएगा, आपको वॉच की भी टेंशन नहीं है कि कितना टाइम बच गया नहीं बच गया, साथ साथ में आपका ठीक है बैक टाइम शुरू हो रहा है कि इतना टाइम आपका पेपर का बच गया है, इतना टाइम हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पर आपको पता लग जाएगा कितना परसेंट ऑफ पेपर आपने अटेम्प्ट किया है, फोर्टी परसेंट पेपर हम अटेम्प्ट कर चुके हैं या फिर सो एंड सो, ठीक है।
तो यहाँ पर फाइनली आपके जो सेक्शंस हैं पार्ट फाइव, ये अब आपको टेंशन नहीं है कि आपने लैंग्वेज वन कौन सी है, लैंग्वेज टू कौन सी है, ये सारी हेडेक इन्होंने ले ली है। जब आपका एडमिट कार्ड के आपके एप्लीकेशन नंबर पर आप बैठेंगे ना तो आपके लिए वैसा ही इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा, तो वो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जैसे पहले होता था कि लैंग्वेज वन का ध्यान रखो, लैंग्वेज टू का ध्यान रखो, वो चीज़ की टेंशन अब ख़त्म हो चुकी है। सो देखिए फ्रेंड्स, ये इंटरफेस जो है आपको अभी आप देख लेंगे ना, ये सारी चीज़ें फ्लैग है, प्रीवियस है या फिर नेक्स्ट है, इन चीज़ों के साथ आप फेमिलियर हो जाएं अगर आप फर्स्ट टाइम CTET के लिए अपीयर हो रहे हैं या फिर आप कंप्यूटर पर फर्स्ट टाइम काम कर रहे हैं। जो तो कंप्यूटर पे करते रहते हैं या फिर आ, इस चीज़ों से जो बच्चे नोन हैं उनको दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन जिनके लिए ये चीज़ें नहीं हैं ना वो थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं और पेपर आते हुए भी आपका जो है कॉन्फिडेंस लूज़ हो जाता है। तो ये मॉक टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत हेल्पफुल रहने वाला है आप लोगों को। और देखिए हमारी जो सीडीपी के मैराथन सेशंस है वो भी चल रहे हैं साथ में, कंप्लीट इसके जो प्रीवियस एनालिसिस है ना वो भी मैं डिटेल में आपके साथ शेयर भी करूंगी। सभी अभी तक जो भी CTET के पेपर हुए हैं तो मेन आपके जो हैं पियाजे, वाइगोत्स्की एंड कोलर हैं, ठीक है, ये सारी थ्योरीज इंपॉर्टेंट है। इंटेलिजेंस में हॉवर्ड गार्डनर हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं, और एक नॉम चॉम्स्की हैं जो वो सभी पैडागॉजी में देखने को मिले हैं। एन ई पी 2020 बहुत इंपॉर्टेंट है, एन सी एफ का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। और देखिए पेपर वन का जो लेवल आ रहा है वो ईजी आ रहा है, लेकिन पेपर टू में आपको थोड़ा सा लेवल तो राइज मिलेगा ही मिलेगा, तो उसके लिए आप प्रिपेयर होके ज़रूर जाइएगा। सो, इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और देखिए सेशंस आप देखना मत भूलिएगा, इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स हैं, मैराथन सेशंस हैं वो आपको चैनल की प्लेलिस्ट में फोल्डर्स मिल जाएंगे, या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं आपके साथ इंपॉर्टेंट लिंक्स शेयर कर दूंगी, आप वहां से भी चेक कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो हेल्पफुल रही हो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। See you in the next session, till then keep watching friends.